सोच लीजिए जो लड़की भजन गा रही है, उसका पाकिस्तान में प्रीव्यू हो रहा है और उसमें कहीं से कोई नहीं कह रहा है कि वो लड़की गलत गा रही है। कह रही नहीं रियली इसमें आर्ट है और इंडिया में ही ये गा सकती है, पाकिस्तान में तो इसे गाने नहीं देगा भजन।
कटाह संभ्रमन् भ्रमन्निलिम्प निर्झरे विलोल वीचि वल्लरि विराजमान मूर्धनि। धगत् धगत् धगज्ज्वलल्ललाट पट्ट पावके किशोर चंद्रशेखर रति प्रतिक्षणं नमा।
बता रहे हैं कि पाकिस्तान में भी उन चारों बहनों की तारीफ हो रही है।
हम्म।
आ, और और क्या मुस्लिम हाँ।
मुस्लिम है और भजन गा रही है, ये सबसे बड़ी बात है, मुस्लिम है और भजन गा रही है। हमने पूछा,
raxaul की चार मुस्लिम बहनें जो है वो भजन गा के वायरल हो रही है और वहां पे वे फॉर you की टीम वहां पर पहुंची और उसको प्रोत्साहित की। अभी अ, हमारे साथ मौजूद हैं वे फॉर you के संवाददाता अरुण मेहता जी, उनसे बात करते हैं कि आखिर अ, ऐसा क्या लगा कि उन्हें वहां पे जाना पड़ा।
देखिए पूरा देश जान रहा है उसको, हमारे पास तो यूएस से भी कॉल किए कई लोगों ने उसकी मदद करने के लिए। एक कमरा है उसके पास और उस एक कमरे में पांच भाई बहन के साथ में माँ बाप रहते हैं। उसी कमरे में खाना बनाना, उसी कमरे में रहना, उसी कमरे में बच्चों को पढ़ना है। संजोग था कि हम लोग गए तो उसके पिताजी से बातचीत में बोले कहाँ घर है आपका, तो वो ले जाके हमें घर दिखा दिए। और देखने के बाद जब उसके बाद हम लोगों का इंटरव्यू हुआ, तो उस समय तक हमारे मन में ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन जब इंटरव्यू हुआ और एक भजन उसने गाया था कि मेरे राम मेरे मन में बसे हैं राम,
छाती चीर के हनुमान ने, छाती चीर के हनुमान ने बता दिए श्री राम, मेरे मन में बसे हैं राम, मेरे तन में बसे हैं राम, मेरे मन में बसे हैं राम, मेरे तन में बसे हैं राम।
और जैसे ही उसका सुर शुरू हुआ तो पूरा ये मेरा पूरा रुआ खड़ा हो गया एकदम उसके आवाज को सुन करके। आप स्क्रीन पर सुनते हैं, किसी को सामने से सुनते हैं, ऐसी आवाज। और हमने जब सुना तो लगा कि इसमें सच में गॉड गिफ्टेड ये आवाज है और इसको अगर सपोर्ट सही से मिलेगा तो ये जरूर कुछ अच्छा कर जाएगा। तो हम जो है वहाँ से वापस जब आए तो हम बोल के आए, जब उसी दौरान जब इंटरव्यू कर रहे थे तो हमने कहा कि आप लोगों को सोशल मीडिया पे गाना चाहिए। तो उस, उसमें से जो उसकी सबसे बड़ी बहन है शाइस्ता प्रवीण, उसने कहा कि सर हम लोग के पास जो मोबाइल है वो वीडियो शूट करते हैं तो हैंग हो जाता है, हमें अगर दूसरा फ़ोन मिलता रहता हमारे पास तो हम वीडियो को अच्छे से रिकॉर्ड कर पाते। तो क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ को चलाने के लिए इक्विपमेंट तो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। आप में भले ही बहुत लगन है, लेकिन अगर सामने ये कैमरा अगर रिकॉर्ड नहीं कर रहा हो तो हमारी आपकी आवाज़ किसी तक नहीं पहुंचेगी। तो हम लोगों ने जो स्पॉन्सर से हम लोग वीडियोस करते हैं या ऐड करते हैं जिसका, उस टीम से हम लोगों ने कांटेक्ट किया आने के बाद, और लगभग 10-12 दिन के अंदर हम लोगों ने एक लैपटॉप, एक मोबाइल और एक स्टैंड, ये तीन चीज़ें हम लोगों ने जुगाड़ किया, अगर बिहारी लैंग्वेज में कहें, और फिर हम लेकर के यहाँ से raxaul गए दोबारा, और समझ लीजिए यहाँ से लगभग ढाई सौ किलोमीटर दूर है। अब गए वहाँ जा कर के फिर से हमने उसको दिया, और यही नहीं, उनके चार पांच गानों को हमने अपने कैमरे में रिकॉर्ड फिर से किया उन लोगों के लिए कि हम आपके चैनल पे लगा भी देंगे उसको, और उसको हमारी टीम ने एडिट किया और फिर से उसके उसको वापस भेजा कि आप इसको लगा लीजिए, और वो उसके चैनल पर आप देख भी सकते हैं, वो गाने लग गए हैं। लेकिन जो सच्चाई है वो वो कि एक इतना मतलब पुअर फैमिली होने के बाद जो उसके पास आर्ट है उसको सपोर्ट करने की जरूरत है। जो अभी बहुत सारे लोग जा रहे हैं, एक दिन में दस दस क्रिएटर जा रहा है उसको रिकॉर्ड करने के लिए। तो रीजन यही है कि वो ऐसे नहीं जा रहा है कि वो मुस्लिम हर भजन गा रही है, वो अच्छा गा रही है, लोग उसको सुनना चाह रहे हैं। अभी कल ही उसके हमको कोई लिंक मिला, पाकिस्तान का कोई चैनल है, और तीन चार चैनल, एक नहीं तीन चार चैनल जो मेरे वीडियो को प्रीव्यू करके वीडियो बना रहे हैं। और सोच लीजिए जो लड़की भजन गा रही है उसका पाकिस्तान में प्रीव्यू हो रहा है, और उसमें कहीं से कोई नहीं कह रहा कि वो लड़की गलत गा रही है, करी नहीं, रियली इसमें आर्ट है और इंडिया में ही ये गा सकती है, पाकिस्तान में तो इसे गाने नहीं देगा भजन, हाँ तो वहीं गा सकती है।
नहीं, नहीं देना अपना
और देखिए इंडिया कितना अच्छा है, ये भी कह रहे हैं वो लोग। एक तो अपने देश का नाम आगे बढ़ रहा है इसके बहाने, दूसरा है कि उन लोगों की कला लोग सुन रहे हैं, और हम लोग तो जरिया है उसके कि भाई हमको अगर आर्ट दिख रहा है तो हम उसको कह रहे हैं कि नहीं आप इसको प्रमोट करना चाहिए, लोगों को देखना चाहिए।
सुन रहे हैं। बिल्कुल।
और रियली उस उन बच्चों को अगर प्लेटफॉर्म मिले तो वो जरूर कुछ अच्छा करेंगे। इतना ही नहीं, हमारी टीम ने उसके लिए उनके लिए एक म्यूजिक टीचर का भी अरेंजमेंट किया हम लोगों ने। उसके फिर उसके बाद जो है इंक्वायरी हमारे पास आने लगा कि हम उसको प्रोग्राम करवाना चाहते हैं, हम जो है भजन संध्या कराना चाहते हैं। तो हमने कहा कि अगर तुम लोग ऐसा प्रोग्राम करते हो तो बताओ, हम बुकिंग के लिए कॉल आ रहा है, मैं नंबर दे दूंगा उन लोगों को। तो उसने कहा कि देखिए सर, हम लोग नहीं लग रहे हैं कि हमें परफेक्ट है। जो सबसे बड़ी बात यही है, कोई भी कलाकार ये नहीं कहता कि हम प्रोग्राम नहीं करेंगे। उसने कहा कि देखिए हम उस लायक अभी नहीं हुए हैं कि हम परफॉर्मेंस कर सकते हैं। छोटा मोटा गांव में अगल बगल में होता तो उसमें हम लोग जाते हैं, लेकिन हमारा इंडिविजुअल कहीं प्रोग्राम हो उस लायक हम नहीं है और हमें भी बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। अगर आप कर सकते हैं तो हम लोगों के लिए एक टीचर का अरेंजमेंट कर दीजिए। तो हमने एक टीचर का अरेंजमेंट किससे बात किया और रिनाउंड टीचर है वो, वो अब ऑनलाइन उसको कल से पढ़ाने लगे हैं। और ये प्रयास है हम लोगों का, ऐसा प्रयास हम लोग कई लोगों के लिए करते हैं। इससे पहले सोनू के लिए भी हम लोगों ने लैपटॉप, सोनू कहा मुझे ड्राइंग करना बहुत अच्छा लगता है। सबसे पहला बार कोई क्रिएटर को कोई आदमी स्पॉन्सर में, मतलब उसको गिफ्ट के तौर पर एक लैपटॉप दिया था और वो सोनू को हमने दिया था ले जा करके। अब तो कई लोग उस राह पे हैं, हाँ कई लोग जा करके उन्हीं लोगों से जिन लोगों से हम लोग स्पॉन्सर करते हैं उन्हीं लोगों से लेकर के दे रहे हैं लोग।
राह पे हैं, बिल्कुल।
लेकिन हम तलाश, हमारे नज़र में वैसा कोई लगता है जो उसके लायक है, जिसको जरूरत है, उसको, उसके लिए हम कदम उठाते हैं। और इसको नीड था, और ये बात मैं दावे से कह सकता हूँ कि आने वाले समय में किसी बड़े प्लेटफॉर्म पे ये चारों बहनें आपको दिखेंगी गाते हुए। ये वो दिन आएगा, आप देखिएगा।
क्योंकि सोशल मीडिया और सोशल मीडिया अ, सोशल प्लेटफ़ॉर्म पे अ, जो लोग वायरल हो जाते हैं, जैसे कि अ, अभी हाल-फिलहाल में ही अ, समस्तीपुर के अमरजीत जयकर वायरल हुआ था।
कल आए थे
हाँ, अमरजीत जयकर वायरल हुआ था और उसे सोनू सूद ने एक अच्छा प्लेटफ़ॉर्म दिया। अ, तो क्या आपको इस तरीके से लगता है कि कहीं उसको बड़ा प्लेटफ़ॉर्म मिलेगा इस तरीके का?
मिलेगा, उसमें हुनर है भाई। अमरजीत जयकर को सोनू सूद बुला लिया, ये बड़ी बात नहीं है। अमरजीत जयकर अच्छा गाता है इसलिए सोनू सूद ने उसे बुलाया।
बिल्कुल।
कोई नया मतलब वो ऐसा नहीं कि वो गा नहीं रहा और उसको प्लेटफॉर्म दे दिया, उसमें आर्ट है, उसको आपने प्लेटफॉर्म दिया, बड़ी बात है। सोनू सूद को सैल्यूट है कि आपने उस बच्चे को जगह दिया, लेकिन अमरजीत जयकर उससे उस लायक था, है, तभी उसको बुलाया गया। और हम कह रहे हैं कि ये भी बच्चे उस लायक हैं, इसको प्लेटफॉर्म मिलेगा तो ये बोले ना असीम ऊंचाइयों तक जाएंगे ये लोग।
सही बात है क्योंकि अ, अब हिंदुस्तान ही नहीं पाक जैसा कि आप बता रहे हैं कि, कि पाकिस्तान में भी उन चारों बहनों की तारीफ़ हो रही है।
हम्म।
अ, और और के अ, मुस्लिम हाँ।
मुस्लिम है और भजन गा रही है, ये सबसे बड़ी बात है, मुस्लिम है और भजन गा रही है। हमने पूछा कि तुम्हें लोग रोकते नहीं है, तो बोलते हैं कि लोग क्यों रोकेंगे, हम गाते हैं और माँ बाप का सपोर्ट है, क्यों रोकेंगे लोग। लेकिन जो वहां कमेंट कर रहा है लोग, उसमें कह रहा है कि अभी कोई किसी मौलवी का नजर नहीं पड़ा इस पर, नहीं तो इसको परेशानी होने लगी।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो हम उन मौलवियों को भी कहना चाहते हैं कि भैया ये कलाकार है, ये कलाकार है, ये लोग गा रहे हैं और उसका कोई धर्म नहीं होता। हमारे यहाँ जो लोग हैं हिंदू हैं, वो क्या सूफी सॉन्ग नहीं गाते हैं? गाते हैं, गाते ही है ना, कव्वाली करते हैं ना, कव्वाली गाते हैं ना, सब गाता है, सोनू निगम वगैरह भी गाते हैं, पंकज उधास गाते हैं, तो गा रहे हैं भजन।
बिल्कुल।
कई Muslim singer है जो भजन लिख रहे हैं और गा रहे हैं, तो गाते हैं, वो आर्ट है उनका, वो गा रहे हैं। वो ऐसा थोड़ी कि वो धर्म परिवर्तन कर लिया, ये तो साधना है, संगीत है, संगीत के जरिए वो लोग गा रहे हैं।
लेकिन क कहीं न कहीं मुस्लिम अ, लोगों के साथ जो है ये अ, इ उम, बात उन लोगों के दिम ज़हन में खटकती है कि वो अ, भजन गा रही है और गाना एक
अरे तो हिंदू कव्वाली गाता है, हिंदू सूफी सॉन्ग गाता है, तो खटकता नहीं किसी को। कहाँ हम लोग कहते हैं कि अरे तुमने गलत कर दिया, हम तो कहते हैं आर्टिस्ट है, गाएगा वो, क्यों नहीं गाएगा, वो हर चीज गाएगा। और सलमान खान प्रेम रतन धन पायो में जाके मंदिर में आरती कर रहा है, काहे नहीं फतवा जारी कर देते हैं उस पर? तब आप कहते हैं नहीं सलमान खान कलाकार है, तो वही उसी नजर से देखिए ना, सानिया मिर्जा प्लेयर है और तभी वो छोटे कपड़े पहन करके, क्योंकि वो जो गेम खेलती है वो छोटे कपड़ों में ही खेला जा सकता है। और अगर आप कहिएगा कि इस्लाम के अगेंस्ट में है तो सानिया मिर्जा कहाँ से खेलेगी? अरे भाई आपको जो चीजों की जो चीज जरूरत है उसमें अगर वो कैपेबिलिटी है तो उसको करने दीजिए ना, उसमें धर्म कहाँ से आ रहा है? और धार्मिक चीजें जहां आएगा वहां उस चीजों का पालन कर रहे हैं लोग।
है ना? मंदिर में चप्पल खोल के जाना है तो लोग खोल के जाते हैं, मस्जिद में जाके नमाज पढ़ना है तो लोग वहां नमाज पढ़ते हैं। लेकिन ये थोड़ी है कि कहीं भी नमाज पढ़ने लगेंगे और कहीं भी आप कुछ भी करने लगेंगे। तो वो जो चीजें का जहां नीड है वो लोग कर रहे हैं, और उसी तरह से ये बच्चे गा रहे हैं तो उसको सपोर्ट करने की जरूरत है। और मैं तमाम लोग जो लोग देख रहे हैं वो आपके चैनल के जरिए या मेरे चैनल के जरिए या किसी भी प्लेटफॉर्म पे उसको देख रहे हैं, उसको सपोर्ट करने की जरूरत है, उसको आगे ले जाने की जरूरत है। और आपका सपोर्ट उन बच्चियों के लिए सिर्फ उतना ही है कि आप उसके वीडियोस को अगर देखते हैं, आपको अच्छा लग रहा है, उसको लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और उस पर रीच अच्छा आएगा, व्यूज आएगा तो लोग जानेंगे, धीरे धीरे उसको बड़ा प्लेटफॉर्म मिलेगा उसी के जरिए। यही चीजें हैं।
अच्छा, सपोर्ट आपके प्लेटफॉर्म पे जो लोग दर्शक देखे हैं तो आपको कॉल आया है कि नहीं?
कई बार कई लोगों का कॉल आया। मुझे तो यूएस से एक आदमी कॉल किया और हमने कहा कि उसको हम कल जाने वाले एक मोबाइल और एक लैपटॉप और ये देंगे। तो उसने कहा कि एक लैप मोबाइल क्यों दे रहे हो, तीन बहन है, तीन और बहन है, चार बहन है, चार लैप मोबाइल दो उसको, क्योंकि कम्युनिकेशन का युग है। वो कहीं मान लो पढ़ने गई है तो मम्मी को बोलेगी मैं अभी रियाज कर रही हूँ, एक घंटे बाद आऊंगी। कम्युनिकेशन का दौर है, उसको पता होना चाहिए कि मेरी बेटी कहाँ है और वो क्या कर रही है, वो कम्युनिकेट कैसे करेगी। अगर आप उसको नीड है आप बाकी चार को भी दो। तो हमने कहा कि हम जो कर पाए किए, बाकी देखेंगे अगर कर पाएंगे। तो उसने कहा कि बाकी तीन के लिए हम देखते हैं कर देंगे। तो ऐसे कई लोग हैं जो आगे आ रहे हैं, उसको कह रहे हैं, एक उसमें से एक बहन जो है दिव्यांग है, उसके लिए कह रहा है कि हम ट्राईसाइकिल दे देंगे, बैटरी वाली जो पैंतीस चालीस के स्पीड से चलेगा। तो ऐसे कई लोग हैं जो आगे आ रहे हैं, और नहीं तो हम लोग जो कर पा रहे हैं हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं, मोटिवेट करते हैं, कहते नहीं तुम लोगों में है जज्बा है, करो, इन चीज़ों को प्रयास करो, और वो कर रहे हैं वो लोग। और वही तो कहा कि आपको भी अगर लगता है कि ये अच्छा कर रही है, उसको सपोर्ट कीजिए, वीडियोस को देखिए, दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर कीजिए, धीरे धीरे ऐसे ही आगे बढ़ेंगी, इस समाज का नाम, इस राज्य का नाम फलक तक लेकर के जाएगी।
देख लीजिए, हम भी आप लोगों से आग्रह करेंगे जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आ, क्या नाम बता उसके चैनल का है?
उसके चैनल का नाम है Praveen sisters. हमने प्रमोट किया था पहला दिन जब हम सब्सक्राइब किए थे तो तीन सौ पचासी सब्सक्राइबर था, और अभी उसके चैनल पर लगभग तेरह हजार के आसपास सब्सक्राइबर है एक महीने के अंदर। ये सपोर्ट है हमारे वीडियोस के जरिए, उन तमाम लोगों को धन्यवाद है जिन लोगों ने उसको प्यार दिया है। ऐसे ही प्यार बनाए रखिए, उसके वीडियोस जब भी आते हैं उसको देखिए और आप अपना बहुमूल्य कमेंट उसके ऊपर दीजिए कि आपको कैसा लगा, उसमें क्या कमी है और उसको, उसको क्या बेहतर किया जा सकता है।
उसमें सहयोग दीजिए और उसको सपोर्ट कीजिए। यही हम, मेरा भी यही आप, आप लोगों से आग्रह होगा। इसी तरीके के खबरों को अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक कर लें, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे तो मिले जाते हैं। तब तक के लिए बने रहें। जय हिंद, जय बिहार।